हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग? I hope एकदम मस्त होंगे भाई। सामने अपनी खड़ी है भाई Hero Xtreme 125R और ये गाड़ी देखने के बाद है ना आपको कहीं ना कहीं मिनी डुकाटी की या फिर कोई स्पोर्ट्स बाइक की फीलिंग आने लगती है। और मैं अभी आपको बता दूं ना, जो भाई लोग tvs Raider 125cc लेना सोच रहे हैं या honda sp 125 लेना सोच रहे हैं, उनके लिए ये भाई ये जो न्यूज़ है ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। अगर आप सोच रहे हो वो सारी गाड़ियों को लेने तो आप वहीं पर स्टॉप कर जाओ और आ जाओ Hero Xtreme 125R की तरफ। क्यों? क्योंकि आपको इतने कम प्राइस सेगमेंट में इतना ज़्यादा फीचर्स और इतना ज़्यादा टेक्निकली एडवांस्ड गाड़ी, साथ ही साथ स्पॉटी लुक वाला गाड़ी मिलता है। तो आज के इस वीडियो में इस गाड़ी का कंप्लीट रिव्यू करेंगे, कंप्लीट वॉक अराउंड करेंगे, बताएंगे कि इस गाड़ी में कौन-कौन सा बेस्ट फीचर्स मिलता है, मीटर कंसोल आपको इसका फुली डिजिटल मिलता है, क्या कुछ मिलता है, ऑन रोड प्राइस है, कब तक अवेलेबल हो जाएगा, सारा कुछ आज के इस वीडियो में बताएंगे। तो सबसे पहले भैया आप यहाँ से एक बार लुक देख लीजिए। ये है आपको Hero Xtreme 125R का मॉडल। टोटल तीन कलर में अभी तक कंपनी ने इसको लॉन्च करा है। अभी मैं बता दूं अवेलेबल हो जाएगा फरवरी बीस फरवरी बीस फरवरी तक हमारे हर डीलरशिप के पास ये गाड़ी अवेलेबल हो जाएगा। आइए जानते हैं इसका फ्रंट का सस्पेंशन। तो फ्रंट में देखोगे 37 mm का आपको टेलीस्कोपिक फॉर्क का सस्पेंशन मिलता है। काफ़ी मोटा मोटा आपको इसका फ्रंट का सस्पेंशन मिल जाता है। साथ ही साथ इसके पीछे की सस्पेंशन की बात करें ना तो आपको यहाँ पे सेवन स्टेप एडजस्टेबल आपको मोनोशॉक टाइप का सस्पेंशन मिलता है। शोवा कंपनी का आपको इसका पीछे का सस्पेंशन मिलता है। साथ ही साथ इस गाड़ी में सेफ्टी की बात करें ना तो भाई ब्रेकिंग सिस्टम बेस मॉडल खरीदते हो तो इंटीग्रेटेड मिलता है, लेकिन इसमें आपको दो सौ छिहत्तर एम एम का डिस्क के साथ साथ टॉप मॉडल में सिंगल चैनल एबीएस भी मिलता है। और सिंगल चैनल एबीएस में ना टॉप मॉडल में मिलता है, बेस मॉडल खरीदते हो तो इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम मिलता है। साथ ही साथ गाड़ी की जो हेडलाइट है ना वो आप देखोगे कि एच शेप में आपको इसकी गाड़ी की हेडलाइट देखने को मिलती है, फुल्ली एलईडी के साथ मिलेगा, आप यहाँ पे देख सकते हो। टेल लाइट की बात कर ले तो ये भी आपको एलईडी में मिलता है, बाकी हजार्ड लाइट के साथ मिलता है। लुक्स वाइज बात करें तो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है। मैं आपको सबसे पहले ही बता दिया कि ये जो गाड़ी है ना आपको मिनी डुकाटी कह सकते हो। साथ ही साथ ओवरऑल माइलेज कंपनी का जैसा क्लेम है भैया कि ये जो गाड़ी है ना आपको sixty five to sixty eight kilometre per litre के हिसाब से माइलेज देने वाली है। साथ ही साथ सस्पेंशन का एडजस्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा कंफर्ट है। और इसके साथ साथ इसका जो इंजन सेक्शन है ना वो बिल्कुल चेंज करा कंपनी ने। इस टाइप का अब पहले वाला इंजन नहीं है कि पहले जो आप बजाज में देखते थे 125 में, या फिर आप देखते थे हीरो का स्प्लेंडर हो गया, या फिर ग्लैमर हो गया, या पैसन हो गया 97 सीसी या 125 सीसी, वैसा इंजन नहीं है। बिल्कुल इंजन का प्लेटफॉर्म इन्होंने बदल दिया है। 125 सीसी का स्पिरिट में आपको ईबीटी टेक्नोलॉजी का इंजन आया है। अब ईबीटी टेक्नोलॉजी क्या होता है? इंजन बैलेंसिंग टेक्नोलॉजी। इसमें आपका इंजन को बैलेंस करके चलेगा। ये टेक्नोलॉजी के साथ इन्होंने अपने इंजन को लाया है इस बार।
मैक्सिमम पावर की बात करें तो 11.55 पीएस की इसकी मैक्सिमम पावर है, जो कि 8250 आरपीएम पे वर्क करती है। साथ ही साथ इसके जो टायर है ना, पीछे का टायर देखोगे ये आपको 17 इंच का टायर मिलता है। पीछे की टायर की जो चौड़ाई है वो आपको 120 mm की आपको पीछे की टायर की चौड़ाई मिलती है। अब आपको बता देते हैं ग्राउंड क्लियरेंस की ना, तो आपको यहाँ पे एक सौ पैंसठ mm के आसपास इसकी ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है। मीटर कंसोल देखोगे आपको पूरी तरीके से हीरो एक्सट्रीम 160R वाला जो मीटर था वही डिजिटल लगा दिया है, जिसमें आपको आरपीएम लिमिट मिलता है। भैया 125 सीसी में आपको मिलता है आरपीएम लिमिट। साथ ही साथ गियर शिफ्ट एडवाइजर, आप यहाँ पे कितना गियर लगा रहे हो ये सारा चीज़ आपको शो करता है। किलोमीटर, ऑडोमीटर, ट्रैकोमीटर, आपको सारा कुछ हर एक चीज़ आपको यहाँ पे डिजिटल देखने को मिलता है। तो ये बहुत ही बड़ा चीज़ है 125 सीसी सेगमेंट में इतना ज़्यादा स्पॉटी लुक। तो भाई tvs Raider 125 को या फिर आपको होंडा साइन एसपी को या फिर आप NS 125 को पूरा का पूरा मार्केट बर्बाद करने तबाही ला दिया है हीरो 125 एक्सट्रीम आर. अब बात करते हैं कि इसका on road price, ex showroom price क्या है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एक्स शोरूम प्राइस इसका बेस मॉडल कंपनी दो मॉडल में लाया है। अगर आप बेस मॉडल खरीदते हो तो एक्स शोरूम प्राइस 95,000 पड़ेगा, ऑन रोड प्राइस आपको 1,14,000 के आसपास पड़ता है। और वहीं अगर टॉप मॉडल खरीदते हो तो टॉप मॉडल का जो एक्स शोरूम प्राइस है वो 99,500 रुपीज़ है और ऑन रोड प्राइस अगर लेते हो तो 1,19,500 रुपीज़ है। ये टॉप और बेस। अब भैया बेस और टॉप में क्या डिफरेंस है ना, तो बेस मॉडल में आपको इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम मिलता है और टॉप मॉडल का गाड़ी खरीदते हो तो आपको फ्रंट में सिंगल चैनल एबीएस मिलता है। और ये गाड़ी अवेलेबल कब तक हो जाएगी मार्केट में, तो जितने भी डीलरशिप है एक्सपेक्टेड डेट है कि 20 फरवरी 2024 तक ये गाड़ी हर एक डीलरशिप के पास पहुंचने लगेगी। बाकी अब आपको क्या लगता है, क्या सच में ये tvs Raider 125 से बेस्ट गाड़ी है, होंडा साइन SP 125 से बेस्ट गाड़ी है? ये गाड़ी आपको कैसा लगता है, मार्केट में इसका क्या परफॉर्मेंस होने वाला है, आपको ये गाड़ी कैसा लगता है, पीक एंड पावर देखने से कैसा लगता है, लुक्स वाइज कैसा है, डिजाइन कैसा है, एक्सपेक्टेड माइलेज क्या 65 देगा या नहीं, आप हर एक चीज़ का जवाब चाहते हो तो आप फटाफट कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं नेक्स्ट वीडियो में जरूर बताऊंगा कि आपको ये गाड़ी सच में देने वाला है या नहीं। और जैसे ही डीलरशिप पास अवेलेबल होता है मैं आपको इसका जरूर वीडियो बनाऊंगा, वॉक अराउंड करूंगा, माइलेज टेस्ट करके दिखाऊंगा। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। चैनल पर पहली बार हो गए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना एकदम नहीं भूलना। वीडियो पसंद आएगा तो दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय।